Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan में, लेडीज़ jacket में, गर्ल्स टॉप में, बेबी sweater में, बेबी jacket में, हर प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें जो फंदे चाहिए वो हमें नाइन मल्टीपल के फंदे चाहिए। नाइन मल्टीपल करने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा चाहिए और दो फंदे एक्स्ट्रा स्टिच के लिए चाहिए। ये छः सिलाई का डिज़ाइन है। हमें छः सिलाई बार बार रिपीट करनी है। छः सिलाई रिपीट करने पर ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनकर आता है। ये देखिए, और आप इसे किसी भी कलर में बनाएंगे तो हर कलर में बहुत ही सुंदर बनकर आएगा। ये पिंक कलर है, आप इसे और किसी भी कलर में बनाएं तो ये हर कलर में बहुत ही सुंदर बनकर आया होगा, बनकर आएगा। अब हम इसे, अब ये देखिए, ये हमारी सीधी साइड है डिज़ाइन की इस तरह से, और ये रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड इस तरह से नज़र आएगी डिज़ाइन की। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए, इसे बनाने के लिए मैंने इसमें बाईस फंदे लिए हैं। नाइन मल्टीपल करने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा स्टिच के लिए लिए हैं। और हमने बॉर्डर की जगह इसमें दो सिलाई उल्टे की बना ली है। इसे बनाने के लिए हम अब ये हमारा सीधी साइड से स्टार्ट होना है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो है सीधी साइड। पहला फंदा हम उतारेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे ऐसा स्टिच, फिर ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनने हैं, वन टू। अब हम यहाँ पर जाली बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे, फिर एक बार फिर से सिलाई पर लपेट कर ऊन पीछे करेंगे, दो बार सिलाई पर लपेटेंगे और दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे और दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से। दो फंदे एक साथ बुनेंगे बैक लूप से, दो का एक करेंगे। ये देखिए, एक फंदा हमने स्लिप किया है, दो फंदे उल्टे बुने हैं, फिर हमने जाली बनाई है, फिर दो फंदे स्लिप किए हैं, दो फंदों का एक बना है बैक लूप से। अब तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे। अब दो फंदों का एक करेंगे फिर से आगे की साइड से, यहाँ से दो फंदों का एक करेंगे। फिर से हम यहाँ पर जाली बनाएंगे, ऊन आगे करेंगे अपनी तरफ, फिर से एक बार फिर से लपेटेंगे। ये हमारी जाली बन गई। ये देखिए, ये एक फंदा हम छोड़ेंगे स्लिप का, इसे हम काउंट नहीं करेंगे। उसके बाद ये one two three four five six seven eight nine, ये जाली तक हमारे नाइन फंदे बनते हैं। अब हम फिर से इन फंदों को रिपीट करेंगे।
यही ये नौ फंदे हमें फिर से रिपीट करने हैं। फिर से हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे। वन, टू, यहाँ पर जाली बनाएँगे, ऊन पीछा करेंगे। एक बार फिर से जाली बनाई, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएँगे बैक लूप से। दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर दो फंदों का एक बनाएँगे बैक लूप से। ये देखिए, और तीन फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, तीन फंदे सीधे, फिर से दो फंदे आगे की साइड से एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएँगे। अब यहाँ पर हम जाली बनाएँगे, ऊन आगे करेंगे, फिर दूसरी बार से ऊन अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे उल्टे, वन, टू। आखिर का फंदा है ये स्लिप का एस स्टिच, ऊन पीछे करेंगे, आखिर का फंदा हमें सीधा बुन कर लेना है। ये देखिए हमारी फ़र्स्ट रो हो गई, ये सेकंड रो है उल्टी साइड। इसमें हमने जो फंदे सीधी साइड उल्टे बुने हैं वो हमें इस समय अब सीधे बुनने हैं, और जो सीधी साइड सीधे बुने हैं वो हमें उल्टे बुनने हैं। इस तरह से पहला फंदा उतारेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे हम एस स्टिच, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे, सात फंदे उल्टे बुनेंगे। ये जाली का फंदा इसे उल्टा बुन कर लेंगे, one two three four five six seven, ऊन पीछे करेंगे, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे करेंगे, फिर से सात फंदे उल्टे, one two three four five six seven, सात फंदे उल्टे, फिर से ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे हैं आखिर में हमारे पास, ये दो फंदे सीधे बुने जाएँगे, वन टू, ऊन आगे करेंगे, आखिर का फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ये दो सिलाई हमारी पूरी हो गई है। ये तीसरी सिलाई है हमारी, ये तीसरी सिलाई है, राइट साइड सीधी साइड है ये हमारी। अब हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऐसा स्टिच, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे उल्टे बुनने हैं। अब ये हमने जाली बनाई थी यहाँ पर, इस फंदे को सीधा बुनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन कर लेंगे। फिर से हम यहाँ पर जाली बनाएँगे, यार्न ओवर, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएँगे बैक लूप से।
ये देखिए, दो फंदों का एक बनाएँगे बैक लूप से। अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएँगे आगे की साइड से, एक, दो, आगे की साइड से ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे। अब यहाँ पर जाली बनाएँगे यार्न ओवर, एक फंदा सीधा बुनेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारे नौ फंदे हो गए। अब ऊन पीछे करेंगे, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, ऊन पीछे एक फंदा सीधा, जाली बनाएँगे यार्न ओवर, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएँगे बैक लूप से, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक करेंगे फिर से आगे की साइड से, यहाँ से दो फंदे एक साथ सिलाई पर लेकर दो फंदे एक साथ बुनेंगे। फिर से हम यहाँ पर जाली बनाएँगे यार्न ओवर, एक फंदा सीधा, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, ये आखिर में एक फंदा बचा है, इसे सीधा बुन कर लेंगे, ऊन पीछे करेंगे, आखिर का फंदा सीधा। ये तीन सिलाई हमारी पूरी हो गई है। ये फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर ऊन पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू, ऊन आगे, सात फंदे उल्टे, one two three four five six seven, सात फंदे उल्टे, ऊन पीछे, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे करेंगे, सात फंदे उल्टे बुन कर लेंगे, one two three four five six seven, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, आखिर का फंदा बचा है, ऊन आगे करेंगे, आखिर का फंदा उल्टा बुनेंगे। ये हमारी फोर्थ रो भी कंप्लीट हो गई। ये देखिए ये बनकर आ गई है। अब ये हमारी फिफ्थ रो है।
सीधी साइड। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, ऊन पीछे। इस बार हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू। यहाँ पर जाली बनाएंगे यार्न ओवर। अब ये तीन फंदे बचे हैं सीधे। अब हमें ये तीन फंदे एक साथ बुनने हैं। तीन फंदों को एक साथ बुनकर तीन फंदों का एक बनाना है। ये देखिए इस तरह से। पहला हम दो फंदे स्लिप करेंगे, लेफ्ट नीडल पर दूस दोबारा से लेकर इसे तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे इस तरह से। दो फंदे स्लिप करने के बाद दो फंदे हम पलटेंगे, फिर हम तीन फंदे एक साथ बुनेंगे बैक लूप से। ये देखिए इस तरह से। फिर से हम जाली बनाएंगे यार्न ओवर और दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, यार्न ओवर जाली बनाएंगे। फिर से ये तीन फंदे हैं सीधे हमारे पास, इन तीन फंदों का हम एक बनाएंगे इस तरह से। ये देखिए यहाँ से हम दो फंदे स्लिप करेंगे इस तरह से। पहले इस सिलाई पर राइट नीडल पर ये फंदे उतार लेंगे, फिर फिर से हम लेफ्ट नीडल पर फंदों को लेकर तीन फंदे एक साथ बुनकर तीन फंदों का एक बनाएंगे। ये तीसरा फंदा भी हमने एक साथ तीन फंदे लेकर तीन फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, ये इस तरह। फिर से हम जाली बनाएंगे यार्न ओवर, दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे। ये आखिर का एक फंदा बचा है, इसको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए हमारी पांच सिलाई पूरी हो गई। रॉन्ग साइड, ये छठी सिलाई है। एक फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू, ऊन आगे करेंगे, सात फंदे उल्टे, one two three four five six seven, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, ऊन आगे, सात फंदे उल्टे, one two three four फाइव, सिक्स, सेवन। फिर से ऊन पीछे दो फंदे सीधे। वन, टू। आखिर का फंदा बचा है, ऊन आगे करेंगे। आखिर का फंदा उल्टा बुन कर लेंगे उल्टी सिलाई पर। ये हमारी पूरी छः सिलाई हो गई है और ये छोटा सा डिज़ाइन बनकर आया है। ये डिज़ाइन छोटा है, इसलिए थोड़ा सा और बनाने पर ये नज़र आएगा। छोटे डिज़ाइन थोड़े देर से ही नज़र आते हैं, उन्हें जब हम थोड़ा सा बुन लेते हैं जब नज़र आते हैं। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से नज़र आएगा जब हम छः सिलाई बार बार रिपीट करेंगे। ये अभी हमारा इतना डिज़ाइन बना है इसलिए कम नज़र आ रहा है। ये जब हम पूरा बना लेंगे तो ये हमारा डिज़ाइन नज़र आएगा। अब हम फिर से रिपीट करके बताएंगे आपको। छः सिलाई रिपीट कर बनाने के बाद हमें फिर से रिपीट करनी है फर्स्ट रो से। जैना जैसा हमने फर्स्ट रो बनाई थी फिर से हम रिपीट करेंगे फर्स्ट रो से सिक्स रो तक। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, ऊन पीछे। यहाँ पर हम जाली बनाएंगे, एक बार फिर से ऊन पीछे करेंगे। यहाँ पर जाली बन गई है। अब दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। अब दो फंदे आगे की साइड से एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएंगे। ये दो फंदे हम आगे की साइड से बुनेंगे। अब यहाँ पर हम जाली बनाएंगे, यार्न ओवर, ऊन आगे करेंगे, फिर से एक बार ऊन को घुमाएंगे सिलाई पर। ये जाली बन गई, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से ऊन पीछे, एक बार फिर से पीछे घुमाएंगे। ये जाली बन गई है यहाँ पर। अब दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे, दो फंदों का एक बनाएंगे फिर से आगे की साइड से, ये यहाँ से आगे की साइड से दो फंदे एक साथ बुनकर दो फंदों का एक बनाएंगे। अब यहाँ फिर से हम जाली बनाएंगे, ऊन आगे करेंगे, फिर से एक बार सिलाई पर घुमाएंगे, ऊन आगे करेंगे, ये जाली बन गई, दो फंदे उल्टे, आखिर का फंदा है ये हमें सीधा बुन कर लेना है, ऊन पीछे, आखिर का फंदा सीधा बुन कर लेना है। ये देखिए हमें फिर से इस तरह से रिपीट करना है। ये यहाँ पर ये डिज़ाइन आ गया है पीछे की साइड बनकर। छः सिलाई बार बार रिपीट करने पर इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनकर आएगा, बहुत सुंदर। आपको मेरे डिज़ाइन पसंद आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।